हेलो एव्रीवन वेलकम बैक तो माई चैनल सिक्यूर्टी कॉंसेप्ट तो यह हमारा साइबर किल चेन पर जो सिरीज चल ली है तो हम फिर्ष्ट फेस हम डिस्कस कर रहे हैं साइबर किल चेन का जो है रिकॉन फेस जिसमें हम इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं अपने तार्गेट की तो उसमें हमने अभी दख थ्री लैप्स को डिस्कस कर लिया है तो यह जो आज की है हमारी वो फोर्थ लैप होगी तो आज कभी जो लैप है वो हमारी वी एस एफ्टीपीडी रिकॉन पे है लास्ट लैप भी हमारी एफ्टीपी पे थी तो वी एस एक्टीपीडी का फुल पॉर्म क्या होता है वैरी शिक्षार एक्टीपी देमन तो इसमें हम बेसिकली डिक्सिनरी एटैक को डेखेंगे कैसे हम डिक्सिनरी एटैक पर्फॉर्म करते हैं तो जो आज का लैब का description है हमारे पास In this challenge we will look at the dictionary attack on vs FTPT server जो goal रहेगा हमारा Find the password of user Billy The FTP server terminates the session after 3 attempts जो एक हमारे पास restrictions हमारे पास इसमें है जो है कि जो FTP server है वो terminate हो जा रहा है उसका session after 3 attempts के बाद तो ये एक security लगी है इसमें हमारे BS FTPT server पे FTP server जो है हमारे पास तो हमें अब कुछ ऐसा try करना पड़ेगा जिससे ये जो हमारी एक issue आ रहा है जो terminate हो जा रहा है session after 3 attempts के उसको overcome कर सके हम तो इसमें हमने इस चीज को overcome करने के लिए हमने एक हमारे पास script है python पे उसका हमने use किया है ठीक है जो available क्योंकि इसमें हम क्या कर सकते है जो हमारे पास available है meta exploit के module और end map script perform हम कर सकते हैं जिससे dictionary attack वो work नहीं करेगा क्योंकि इसमें आप clearly mention किया गया है कि जो session है वो terminate हो जा रहा है 3 attempts के बाद तो हमारा meta exploit के module भी इसमें work नहीं करेंगे और अगर हम end map script के थुरू करना चाहें वो भी इसमें work नहीं करेंगी तो एक हमारे पास custom script है जो python पे है उसका हम use करेंगे उसके help से हम dictionary attack perform करेंगे तो मैं आप और जो हमारे goal है इसमें find the password of user belief terminate ठीक है यह हमने discuss कर लिया है फिर जब हम इंबार password मिल जाएगा फिर हमें login करके जो flag है हमारे ftp server में उसको fetch करना है तो यह दो requirement हमारे इस वाली lab में है दो goal है हमारे पास इस lab में उनको हमें perform करना है और एक हमें पार condition है जो मैंने already discuss कर लिया आप से हमारे ftp server terminate हुआ रहा है session after three items तो इन सब चीजों को देखते हुए हमें आज की lab को perform करना है तो सबसे पहले हम find out करेंगे user billy उसके लिए हम dictionary attack perform करेंगे with the help of python script तो जो script है वो मैं आपको दिखा दिता हूँ ls करता हूँ मैं आपर break.py करके मेरे पास script है यह उसका content है basically इस script में हम use कर रहे है एक pack pack library को जो automate कर रहा है हमारे ftp brute force attack को ठीक है import कर रहे हैं एक pack pack library को और एक sys module को यहाँ पर आप देख पार होगे और इसके साथ साथ यह जो script है वो तीन command line arguments को ले रही है जो है target ftp server argument 1 आपको दिखेगा यहाँ पर ठीक है और second वाला जो argument है वो user name है तो use for the attack जो हो रहा है argument 2 नाम से है जो यह है थर्ड वाला जो हमारे पार use हो रहा है वो path हो रहा है वो password dictionary file के लिए जो three नाम से हमारा यहाँ पर denote है ठीक है तो यह script में यह चीज है हमारी तो इसकी help से हमें perform करना है अपना dictionary attack तो चलिए फिर इसका use करते हैं आपको दिखाता हूँ मैं कैसे इसका use करते हैं clear कर देता हूँ इसे मैं तो सबसे पहले हमको इस script को load करना होगा command में फिर उसके बाद हमें password file इसमें call करानी होगी तो जो command हमारी use होगी वो होगी python space script का नाम break.py script है हमारी तो यह use होगी space हमारा जो मैं अपना target का IP देख लेता हूँ हमारा target का IP है copy कर लेते हैं से paste कर लेता हूँ 3 आ गया इसके बाद हमारे पास question क्या था इसका find out करना है हमने था password of billy यहां पर हम यूजर नेम डाल लेते हैं billy space flash usr share यह हम पाद डाल लें यहां पर हमारी पासवर्ट की फाइल है metax space target का IP space user name space हमने पाद डिनोट कर दिया जहां पर हमारी पासवर्ट फाइल है unix hyphen sorry unix underscore passwords dot txt तो हम start करते हैं इसको तो अब यह try करेगा different different passwords को जो हमने password फाइल में load करेंगे password को उन सब को try करेगा और हमें at the end billy user का password मिल जाएगा और जब हमें password मिल जाएगा उसके बाद हम username हमारी पाद ही बिली और password हमें इससे find out हो जाएगा तो फिर हम ftp server पे login करेंगे with these credentials और अपना जो flag है उसको retrieve करेंगे तो एक एक करके सब try कर रहा है passwords और possible passwords जो जो mention डूंगे हमारे passwords unix underscore passwords फाइल में अज़ना झाल जाएगा झाल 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 खोड़ टाइम लेड़ा है तो इस तरीके से हम हमारे पास अलग-अलग methods होनी चाहिए जब भी हम कोई security में कोई चीज जैसे हम privilege explanation ही करते हैं तो हमारे पार different methods होती है privilege explanation कि अगर एक successful नहीं रही तो हम second करते हैं second नहीं रही तो third रहते हैं तो methodologies पर हम work करती है पूरी cyber security में हमारे basically जो offensive security है हमारी हमारे पार number of methods रहते हैं तो इसमें भी आपने देखा कि जैसे हम अपना meta exploit का use कर सकते थे module का पर वो नहीं कर पाए हमारे पास कुछ ऐसी circumstances थी endmap का use भी नहीं कर पाए हम endmap script का use भी कर सकते थे तो हमारे पास तीसरी methodology थी जो हम python script की help से हमने perform किया तो अब आप देख रहे होगे last match में login successful for Carlos तो password हमें मिल गया है तो यह है Carlos तो username अब हमारे पास हो गया है Billy पासवर्ड यहां पर लिख लेते हैं तो username हमारे पास हो गया Billy and password हमारे पास हो गया है Carlos तो चलिए फिर login करते हैं अब हमें क्या करना है उस FTP server पर जो target server हमें पास उस पर login करना है तो यहां से मैं copy कर लेता हूं इसे इसको clear कर देते हैं गुद्बाइ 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 एलेस करते हूं यहां पर flag नाम की file आ गई है clear करते हूं cat करते है flag को तो यह हमारे पास flag हमारे पास आ गया है copy जो हमारा answer था वो हमें मिल गया है तो इसमें हमने एक नई चीज़ देखी है python script देखी जिसकी help से हमने dictionary attack perform किया और वो successful भी हुआ उससे हमें password find out हो गया password जब हमें find out हो गया तो हमारे पर credentials आ गया है फिर हमने FTP पे login किया login करके हमने अपना जो goal था fetch the flag from FTP server वो हमने successfully complete किया तो इस वीडियो में इतना ही था तो यह वीडियो में एंड करता हूँ I hope के वीडियो आपको informative लगी हो if you like my video please subscribe my channel hit the like button and share your feedback in comment section thank you you I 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